Good morning dear students, आज हम पढ़ेंगे Razia Begum 1236 से 1240। सबसे पहले इंट्रोडक्शन। Iltutmish ने अपनी मृत्यु से पूर्व ही रजिया को उत्तराधिकारी घोषित किया था क्योंकि उसके पुत्र अयोग्य और अक्षम थे। लेकिन जब Iltutmish की मृत्यु हुई तो कुतुबी और मोजी सरदारों ने रुकनुद्दीन फिरोज को बादशाह घोषित किया, शासक घोषित किया और उसने 1236 अप्रैल से नवंबर तक जो है वो शासन किया था। कुतुबुद्दीन के पश्चात Iltutmish और Iltutmish के पश्चात अब रजिया महत्वपूर्ण शासिका थी जिसने दिल्ली सल्तनत की स्थापना के पश्चात कुछ महत्वपूर्ण कार्य किए थे। चूँकि रुकनुद्दीन फिरोज को शासक घोषित किया गया था, इसलिए रजिया को उसका उत्तराधिकारी जो Iltutmish ने घोषित किया था वो उसे प्राप्त न हो, हो सका था। लेकिन रुकनुद्दीन के समय में जो अवध के सूबेदार थे मलिक नासिरुद्दीन और मुल्तान के सूबेदार थे मलिक इजुद्दीन कावीर खान याज और हांसी के जो सूबेदार थे मलिक सैफुद्दीन कूची और इसके साथ साथ बदायूं के जो सूबेदार थे मलिक इजुद्दीन मोहम्मद सलारी और लाहौर के सूबेदार मलिक अलाउद्दीन जानी ने विद्रोह करने प्रारंभ किए थे। इस सिचुएशन का फायदा उठा करके रजिया ने इन सूबेदारों के मध्य में फूट डाल दी और कुछ अपने पक्ष में करके रुकनुद्दीन को गद्दी से हटा करके शाह तुर्कान को कैद करके जो है वो गद्दी प्राप्त की थी। मोहम्मद जुनैदी जो कि इन विद्रोहियों में प्रमुख था, उसका पीछा करते हुए Razia Begum ने गद्दी प्राप्त की थी और Razia Begum जो है वो 1236 से 1240 तक दिल्ली की शासिका रही थी। She was the first women ruler of medieval Indian history. मध्यकालीन भारतीय इतिहास की पहली महिला शासिका रही थी। रजिया ने जिस प्रकार सूबेदारों के मध्य में विवाद उत्पन्न किया था, उनके मध्य में कूटनीतिक रूप से जो है मतभेद उत्पन्न किए थे, उससे गद्दी प्राप्त करने में सरलता प्राप्त हुई थी और वो महज 4 वर्ष तक ही दिल्ली की शासिका बन पाई थी। अब बात करते हैं कि उसके क्या महत्वपूर्ण कार्य थे और क्या महत्वपूर्ण जो है उसकी उपलब्धियां रही थी। सबसे पहले तो उसके समय में जो निज़ाम मुल्क जुनैदी था, जो कि प्राइम मिनिस्टर रह चुका था रुकनुद्दीन फिरोज का, उसके विरोध में उसने जो है वो सैनिक अभियान भेजे थे और उसका पीछा करते हुए 1236-37 में Sirmour की पहाड़ियों तक जो वो सेनाएं भेजी थी और अंततः Sirmour की पहाड़ियों में वो भागता हुआ उसकी मृत्यु हुई थी, वापस कभी वो दिल्ली नहीं जा पाया था। ये उसका एक सफलतापूर्वक अभियान जो वो जुनैदी के खिलाफ था। ये आप देख सकते हैं 1236 में किस प्रकार जो है वो इंडिया तत्कालीन जो स्थिति थी, ये मैप की दृष्टि से भी आप इसका अवलोकन कर सकते हैं कि भारत में जो मंगोल्स थे, मंगोल की सीमाओं के साथ भारत का लगता हुआ सीमा था, ऊपर जो कश्मीर था, ये जो आपके पास पोर्शन दिखाया गया है, this portion is under this portion is shaded and it was under the control of Delhi Sultanate. Delhi सल्तनत के अधीन, जिसमें बंगाल, बिहार से लेकर के विंध्याचल के पर्वत तक जो है वो स्वयं सीमाएं थी, पाकिस्तान, अफगानिस्तान तक के क्षेत्र उसमें सम्मिलित थे और आप ये कह सकते हैं कि संपूर्ण बांग्लादेश जिसे आप कहते हैं वो भी इसमें सम्मिलित था। नेपाल के बहुत सारे क्षेत्र उसमें सम्मिलित थे 1236 में, जो कि मैप आपके समक्ष यहाँ पर दिया गया है। अब एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स की बात करते हैं कि Razia Begum के समय में क्या महत्वपूर्ण एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स हुए थे। सबसे पहले उसने ख्वाजा मुजाबुद्दीन को नया वजीर नियुक्त किया और उसके ऊपर निज़ाम उल मुल्क की जो उपाधि है वो प्रदान की गई थी। मलिक सैफुद्दीन ऐबक को उसने सेना का प्रमुख घोषित किया और उसके ऊपर कुतलुग खान का जो टाइटल है वो कन्फर किया था, कुतलुग खान का टाइटल दिया गया था। उसने मलिक कुतुबुद्दीन हसन को जो है वो नया जो कार्यालय बनाया गया था नायब लश्कर, उसका प्रमुख घोषित किया। वो एक प्रकार का जो सेना है उसका इंचार्ज उसे बनाया गया था और उसने अपने जो लॉयलिस्ट थे उनको अपने शाह महल के अंदर जो है, शाही महल के अंदर स्थिति दी, उनके शाही महल के अंदर जो है उन्हें नियुक्ति दी, जिसमें कि मलिक कबीर का नाम लिया जा सकता है, इख्तियारुद्दीन अतिगनी का नाम लिया सक, जा सकता है, जिसे कि अमीर हाजिफ का पद प्रदान किया गया था। मलिक जमालुद्दीन याकूब जो कि एक हबशी था, उसे अमीर आखूर का पद जो है वो प्रदान किया गया था। और 1237 से 1238 के मध्य में उसने अपने नाम के सिक्के भी जारी किए थे। ये एक महत्वपूर्ण जो प्रशासनिक सुधार है वो रजिया ने इंट्रोड्यूस किया था। नेक्स्ट है कैप्चर ऑफ रणथंबोर। रजिया ने जो <clears throat> Iltutmish के समय में राजपूत राज्य थे वो उनके नियंत्रण में थे, लेकिन Iltutmish की मृत्यु के पश्चात अधिकांश राजपूत राज्य स्वतंत्र हो चुके थे। रणथंबोर रणनीतिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण था, इसलिए रजिया ने मलिक कुतुबुद्दीन हसन गौरी को जो है वो रणथंबोर पर आक्रमण करने के लिए भेजा था और उसे विजित करने में सफलता भी प्राप्त की थी और उसे दिल्ली सल्तनत के अधीन करने में जो वो सफल रहा था। लेकिन ग्वालियर का जो प्रयास किया था उसमें रजिया सफल नहीं हो पाई थी और ये राजपूत रियासत जो है वो उसके नियंत्रण से बाहर रही थी। नेक्स्ट है suppression of Subedar of Lahore. जो लाहौर के सूबेदार थे मलिक इजुद्दीन कबीर खान अयाज, उसने विद्रोह किया था बारह सौ अड़तीस उनतालीस में और रजिया जो है वो उसके खिलाफ विशेष रूप से सैनिक अभियान ले जाकर के सढोरा तक उसका पीछा करती रही। और चूंकि सढोरा से आगे मुगल सॉरी मंगोल की सीमा प्रारंभ होती थी, इसलिए उसके पश्चात उसके पास सिर्फ आत्मसमर्पण के अलावा और भी कोई और कोई चारा नहीं था, इसलिए उसने आत्मसमर्पण करके रजिया के अधीनता स्वीकार की और साथ में उसका जो लाहौर का इक्ता था वो वापस लेकर के उसे मुल्तान का इक्ता दिया गया था। रजिया ने उसके साथ जो है वो लेनियंसी का व्यवहार किया, उदारता का व्यवहार किया ताकि भविष्य में शांति को स्थापित किया जा सके। नेक्स्ट है war and marriage with Altunia of Bathinda. Bathinda के जो सूबेदार थे इख्तियारुद्दीन अल्तुनिया, वो भी महत्वपूर्ण सूबेदार थे और बच्चों की भटिंडा जो है वो एक सीमांत सूबा था और उसकी सुरक्षा का दायित्व तो भारतीय सीमा के लिए बहुत महत्वपूर्ण था। इसलिए जब तवर तवर हिंद में अतिगिनी की डेथ हुई थी तो उसका लाभ उठा करके अल्तुनिया ने पहले तो विद्रोह कर दिया और उसने रजिया के खिलाफ सेना का इस्तेमाल करना चाहा था। लेकिन जब अतिगिनी की डेथ हो चुकी थी और ये अल्तुनिया जानता था कि रजिया को पराजित करने के पश्चात भी कुछ हासिल नहीं होगा, इसलिए रजिया के साथ उसने समझौता कर लिया। रजिया ने भी इस अवसर का लाभ उठा करके अल्तुनिया से विवाह कर लिया और दोनों ने मिलकर के दिल्ली की जो गद्दी है उस पर अपना नियंत्रण स्थापित करने का पुनः प्रयास किया था। लेकिन बाद में जो आ, क्या कहते हैं तुर्क नॉवेल्स थे, जिनमें कि मलिक कर्श करकश था, मलिक सलारी था, ये अल्तुनिया के अधीन एकत्रित हुए। खोखर्स थे, जाट थे, राजपूत थे, ये भी एकत्रित हुए और सितंबर अक्टूबर 1240 तक जो है इन्होंने अपनी सेना दिल्ली के आसपास तक स्थापित करने का प्रयास भी किया था। लेकिन अंततः अल्तुनिया और रजिया को जो है डिफीट किया गया था 14 अक्टूबर 1240 ईस्वी में और उसके पश्चात कैथल के समीप जो है इन दोनों को परास्त करके रजिया की हत्या की गई थी 15 अक्टूबर 1240 ईस्वी को। तो ये हम कह सकते हैं कि ये एक महत्वपूर्ण उपलब्धियां थी जो कि हमने यहाँ डिस्कस की थी रजिया की। अब है कॉजेज ऑफ हर फेलियर।
क्यों जो है वो रजिया महज चार वर्षों तक शासन कर पाई, क्या महत्वपूर्ण इसके कारण थे? सबसे पहले जो तत्कालीन इतिहासकार थे मिनास उस-सिराज, उनका कथन ये आता है कि she had all kingly qualities except her sex and this exception made all her virtues of no effect in the eyes of man. अर्थात तत्कालीन जो पुरुष प्रधान समाज के साथ साथ जो परिस्थितियां थी, उन परिस्थितियों में केवल एक सख्त निर्णय और दृढ़ निश्चय करने वाला और साथ में जो शारीरिक क्षमता रखने वाला वही व्यक्ति तत्कालीन प्रशासनिक व्यवस्था को, तत्कालीन साम्राज्य व्यवस्था को संभाल सकता था। मिनास उस-सिराज का कथन यही प्रदर्शित करता है कि रजिया सुल्ताना के पास सभी राजा के योग्य की सारी क्वालिटीज थी, लेकिन वो उसका जो महिला होना वो उसके लिए कमजोर कड़ी के रूप में जो वो सिद्ध हुआ। क्योंकि तत्कालीन जो तुर्क थे या मौजी सरदार थे या चहलगानी के जो प्रमुख थे, वो रजिया के अधीन कार्य नहीं करना चाहते थे, एक महिला के अधीन नहीं कार्य करना चाहते थे। जो इस्लामिक शरीयत था वो भी इस बात की इजाज़त नहीं देता था कि एक महिला जो है वो खुले रूप से एक पुरुष परिधान में जो राज्य संभाले, इसलिए वो बहुत बड़ी समस्या उसके समक्ष थी। दूसरी बात है प्रोटेस्ट ऑफ द चालीसा, जिसमें कि बलबन ने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, गयासुद्दीन बलबन, जो कि बाद में शासक भी बना। उन्होंने रजिया का निरंतर जो वो विरोध किया, उसके कई कारण थे। एक तो रजिया जो है वो पुरुष परिधान पहन करके पुरुषों की तरह व्यवहार करती थी, और दूसरी जो है वो उनके किसी बात को मानने से भी जो है वो विशेष रूप से उनका परामर्श कम लेती थी, जिसके कारण जो है उस, उसके विरोध में हो गए थे, इसलिए ये भी अधिक समय तक जो है उसका सहयोग नहीं कर पाए थे। और जो याकूत था, जो कि एक हबशी था, उसके साथ इतिहासकार ये कहते हैं कि प्रेम प्रसंग जो है वो रजिया के रहे थे, जो तत्कालीन सामंतों को, सूबेदारों को, अमीरों को पसंद नहीं थे, इसके कारण भी उन्होंने सहयोग नहीं किया और रजिया कमजोर पड़ती चली गई थी। साथ में जो अल्तुनिया के साथ विवाह किया और विवाह करने के साथ साथ जो सूबेदार, विद्रोही सूबेदार थे, उन्होंने भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका उसके पतन में निभाई थी। यह अल्तुनिया के विरुद्ध पहले तो रजिया ने जो है वो शस्त्र उठाए थे, उसके ऊपर आक्रमण किया, बाद में उसके साथ समझौता करके उससे ही विवाह कर लिया। ये सूबेदारों को और तत्कालीन जो सामंत थे उन्हें पसंद नहीं आया, इसलिए उन्होंने विद्रोह करके रजिया को कमजोर कर दिया और रजिया महज चार वर्ष तक जो है वो शासन कर पाई थी। अगर हम निष्कर्षतः इस बात की करें तो कई इतिहासकारों ने ये अवलोकन किया है कि रजिया अगर एक पुरुष के रूप में पैदा होती तो वो भारत के महान शासकों में गिनी जा सकती थी, लेकिन उसका महिला होना ही उसकी एक सबसे बड़ी कमजोरी, तत्कालीन समय की जो दृश्य था, तत्कालीन समय की जो परिस्थितियां थी वो एक कमजोर थी, कड़ी रही, इसलिए वो अधिक समय तक शासन नहीं कर पाए। फिर भी उसका जो छोटा कार्यकाल है उसको ऐतिहासिक दृष्टि से नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है, क्योंकि एक महिला होने के साथ साथ उसने यह भी प्रदर्शित किया कि एक महिला भी शासन कर सकती है, एक महिला भी जो है वो प्रशासनिक बागडोर अपने हाथ में ले सकती है। जो आज की असाइनमेंट्स आपके पास रहेगी वो ये है कि Razia Begum एक शासिका के रूप में क्यों असफल हुई, 200 शब्दों में आपने इसका जो है वो वर्णन करना है और अपना वर्क जो है वो ग्रुप में पोस्ट करना है। So have a good day and thank you very much.